आज हम लोग हाई कोर्ट करते हैं। पिछले क्लास में हम लोग सुप्रीम कोर्ट किए थे। सुप्रीम कोर्ट के बारे में सारा कौन कौन सा आर्टिकल था सुप्रीम कोर्ट? कौन सा आर्टिकल? सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 124 से सुप्रीम कोर्ट था। तो देखिए इसमें भी 1 2 4 इस्तेमाल हुआ है और हाई कोर्ट में भी 1 2 4 इस्तेमाल हुआ है। फर्क क्या हुआ, केवल डिजिट इधर उधर हो गया है। हाई कोर्ट जो है आपका वो 214 से है, तो आप लोग को याद रखने में आसानी होगी। हाई कोर्ट जो है आपको 214। The high courts in the states article 214 निकालिए सभी लोग। There shall be high court for each state. Article 214 कह रहा है कि प्रत्येक राज्य में क्या होगा, एक हाई कोर्ट होगा। प्रत्येक राज्य में क्या होगा, एक हाई कोर्ट होगा। आर्टिकल 214 कह रहा है। लेकिन आप जब 231 देखिएगा, 231 देखिएगा जब, तो वहां एक चीज लिखा हुआ है आर्टिकल 231 में, वहां लिखा हुआ है notwithstanding anything contained in this preceding provisions of this chapter, Parliament may by law establish a common high court for two or more states or for two or more states and a union territory. है 231 में। हाँ, यानी कि आर्टिकल 214 कहता है कि प्रत्येक राज्य के लिए क्या होगा, एक हाई कोर्ट होगा। लेकिन वहीं पे आर्टिकल 231 कहता है कि अगर पार्लियामेंट चाहे तो एक कॉमन हाई कोर्ट भी बना सकता है दो या दो से अधिक राज्यों के लिए। जैसे अभी आपका चंडीगढ़ हाई कोर्ट है, ठीक है ना, पंजाब और हरियाणा दोनों के लिए है, बहुत जगहों पे इस तरह से था अभी, अब तो कुछ कुछ नए नए हाई कोर्ट्स बने भी हैं। ओके, तो दो राज्यों के लिए एक कॉमन हाई कोर्ट भी बनाया जा सकता है अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 231। और ये काम कौन करेगा, पार्लियामेंट करेगा। चलिए ठीक, next 215, high courts to be courts of record.
कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड आप लोग को हम सुप्रीम कोर्ट में अच्छे से बता भी चुके हैं, समझा भी चुके हैं। Every high court shall consist, sorry, uh, every high court shall be a court of record and shall have all the powers of such a court, including the power to punish for contempt of itself. Court of record का मतलब हम लोग वहां बता चुके हैं आपको, यहां पे सिंपल सा चीज समझा देते हैं केवल। कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड का मतलब होता है कि जिस high court की बात कर रहे हो वो उसका जो डिसीजन होगा वह रिकॉर्ड की तरह, अभिलेख की तरह उसका इस्तेमाल होगा। यही होता है कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड, रिकॉर्ड की तरह इस्तेमाल होगा और वह उस स्टेट के अंदर जो भी न्यायालय है उस पर वह बाइंडिंग होगा। ओके, जैसे पटना high court का जो डिसीजन होगा वो बिहार के सभी कोर्टों के अंदर क्या होगा, बाइंडिंग होगा। यानी कि अपने अधीनस्थ न्यायालय में, high court के जो भी अधीनस्थ न्यायालय होगा वहां पे वह बाइंडिंग होगा वो, इसलिए इसको कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड कहते हैं हम लोग। इसको हम लोग एज ए एविडेंस किसी भी कोर्ट में उस जुरिडिक्शन के अंदर हम लोग उसका क्या कर सकते हैं, उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसको भी अधिकार होगा कि अगर कोई कंटेम्प्ट करेगा तो उसको पनिश कर सकता है। लिखा हुआ है और powers of such a court including the power to punish for contempt of itself. अगर कोई इसकी अवमानना करेगा, अवहेलना करेगा तो उसको यह पनिश भी कर सकता है। क्लियर? आर्टिकल 215 क्लियर। अब देखिए constitution of high court, article 216। High court कौन किस चीजों से मिलकर बना हुआ है आपका high court? तो कहता है every high court shall consist of a chief justice, यानी कि इसमें क्या होंगे, आर्टिकल दो सौ सोलह देखिएगा, एक चीफ जस्टिस होंगे, मुख्य न्यायमूर्ति, एंड सच अदर जजेस as the president may from time to time deem it necessary to appoint. और पार्लियामेंट जैसा तय कर देगा, पार्लियामेंट जितने जजेस की नियुक्ति करेगा, पार्लियामेंट इसके लिए नियम बनाएगा कि इस high court में इतने जजेस होने चाहिए, तो उस high court में उतने जज और होंगे। एक चीफ जस्टिस तो होंगे ही होंगे, साथ में कितने और जज होंगे यह पार्लियामेंट तय करेगा। क्लियर? नेक्स्ट अपॉइंटमेंट, आर्टिकल 217 अपॉइंटमेंट।
एवरी जज of a high court shall be appointed by the president by warrant under his hand and seal on the recommendation of NJAC referred in the article 124A and shall hold office in the case of an additional or acting judges as provided in article 224 and in any other case until he attains the age of 62 years. सुनिएगा, अब क्या कह रहा है, सिंपल सा चीज है ये, हम लोग बोले सब चीज में कहीं, कोई विशेष बात नहीं है, पढ़े हुए हैं हम लोग, सारा चीज हम लोग सुप्रीम कोर्ट में पढ़े ही हैं, केवल यहाँ पे आर्टिकल ध्यान रखना है कि high court के लिए कौन सा आर्टिकल है, वो चीजें सुप्रीम कोर्ट के लिए अलग आर्टिकल था, high court के लिए अलग आर्टिकल है। ये कह रहा है आपको कि जज की जो नियुक्ति होगी <coughs> कहां, high court में, एवरी जज of high court shall be appointed by the president, इनकी नियुक्ति प्रेसिडेंट के द्वारा होती है। हम लोग प्रेसिडेंट के पावर में भी इस चीज को पढ़े थे, प्रेसिडेंट को अधिकार है, पावर है कि सुप्रीम कोर्ट में और high court में क्या कर सकते हैं, वो जजेस की नियुक्ति करेंगे, ठीक है। After the consultation with the chief justice of India, अब तो एनजेएसी वाला बात तो हम केस में पढ़े ही थे कि इसको जो अनकॉन्स्टिट्यूशनल कर दिया गया है, वाइड कर दिया गया है, कॉलेजियम सिस्टम फॉलो होता है अब तो, ओके। तो इस हिसाब से क्या करना है अब, chief justice of India CJI supreme court के जो होंगे उनसे कंसल्टेशन के बाद किसी भी high court में जज की नियुक्ति होती है बाय द प्रेसिडेंट। क्लियर? बोलते चलिएगा, ओके, से यस और नो? हाँ, तो हाँ, तो ध्यान, फिर से पढ़िएगा आर्टिकल आप लोग ध्यान से। अब देखिए क्या क्या चीज में लिखा हुआ है, आप लोग तो अंडरलाइन कर लीजिएगा। Consultation with the chief justice of India, यानी भारत के जो मुख्य न्यायाधीश होंगे, यानी सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस। इसके बाद the governor of the state concerned and in the case of appointment of a जजेस other than the chief justice, the chief justice of the high court. अब ध्यान से सुनिएगा, अब ये क्या चीज कह रहा है, ये कह रहा है, एक एग्जांपल देकर समझा देते हैं कि मान लीजिए कि पटना के high court में, ठीक है ना, हमको जजेस की नियुक्ति करनी है, तो कौन करेंगे? प्रेसिडेंट करेंगे, ओके। और किसके कंसल्टेशन से करेंगे? सीजेआई यानी कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के, और जो बिहार के जो गवर्नर होंगे उनके सलाह से, ओके, और चीफ जस्टिस ऑफ पटना जो होंगे उनके सलाह से करेंगे।
बात समझ गए इस चीज को? अगर चीफ जस्टिस को छोड़कर किसी और जज की नियुक्ति करनी है किसी भी हाई कोर्ट में, तो जिस हाई कोर्ट में हम नियुक्त कर रहे हैं उस हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस, उस स्टेट का गवर्नर और भारत के मुख्य न्यायमूर्ति जो हैं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, उनके सलाह से कौन करेंगे? प्रेसिडेंट करेंगे। यही चीज आपको आर्टिकल में लिखा हुआ है। और इसमें क्या है और देख लेते हैं। चलिए, और अब क्या-क्या चीज ध्यान रखना है। और बासठ साल इसका जो टेन्योर लिखा हुआ है दो सौ सत्रह में नीचे, नीचे देखिए लिखा हुआ है, दो सौ सत्रह के नीचे लिखा हुआ है until he attains the age of sixty two years, जब तक कि उसका उम्र बासठ ना हो जाए। बासठ उम्र अगर किसी का क्रॉस कर गया है तो वो फिर हाई कोर्ट के का जज नहीं हो सकता है वो। ओके, सुप्रीम कोर्ट में कितने हैं, कितना साल है सुप्रीम कोर्ट के लिए? हम्म, और हाई कोर्ट के लिए बासठ है। ठीक है, सिक्सटी टू इयर्स तक कोई भी जज हो सकता है, उसके बाद वो रिटायर हो जाएँगे, या फिर अगर वो सुप्रीम कोर्ट चले गए तो फिर पैंसठ तक रह जाएँगे वो। अदरवाइज इसका जो टेन्योर होगा वो सिक्सटी टू इयर्स तक होगा। ओके, दो सौ सत्रह। आइए नेक्स्ट आ जाइए। प्रोवाइडेड that ए जज may by writing under his hand address to the president resign his office. नियुक्ति तो दे दिया गया है, साथ में यह दिया गया है अगर वह चाहें इस बीच में तो वह प्रेसिडेंट को अपना रेजिग्नेशन लेटर दे सकते हैं। प्रेसिडेंट के नाम का रेजिग्नेशन लेटर लिखेंगे और अपने आप को क्या कर लेंगे, जॉब से अलग कर लेंगे। ए जज may be removed from his office by the president in the manner provided in clause four of article 124 for the removal of the जजेस ऑफ the supreme court. इसकी भी जो रिमूवल होती है, अगर कोई किसी हाई कोर्ट के जज को अगर रिमूव करना है, हटाना है उसके पद से, तो उसी प्रक्रिया से हटाया जाएगा जिस प्रक्रिया से सुप्रीम कोर्ट के जज को हटाया जाता है। और यह मेंशन किया गया है आपको आर्टिकल 124 का क्लॉज 4 में। आर्टिकल 124 सुप्रीम कोर्ट का जो पढ़े थे हम लोग, याद है ना, इंपीचमेंट, महाभियोग। और जिस, और जिस ग्राउंड पे सुप्रीम कोर्ट के जज को हटाया जाता है उसी ग्राउंड पे हाई कोर्ट के जज को भी उसी प्रक्रिया से हटाया जाएगा। ठीक, सी नंबर आइए। The office of ए जज shall be vacated by his being appointed by the president to be जज ऑफ the supreme court और by his being transferred by the president to any other high court within the territory of India.
एक तो किस किस तरीके से high court के जज का जो सीट है वो खाली होता है, एक तो क्या हो गया, वो अपना रेजिग्नेशन लेटर दे देते हैं, रिमूव किया जा सकता है उनको, बता दिए। तीसरा है कि आप लोग सुप्रीम कोर्ट में आप लोगों को पढ़ाए थे कि अगर सुप्रीम कोर्ट में अगर कोरम पूरा नहीं होता है तो high court के जज को कुछ दिन के लिए वहां पे भेज दिया जाता है, ये पढ़ाए थे आप लोगों को। तो अगर मान लीजिए किसी high court के जज को फिलहाल सुप्रीम कोर्ट भेज दिया गया है तो यहां सीट वैकेंट हो गया, एक तो ये है। दूसरा क्या है कि अगर high court के जज का ट्रांसफर किसी दूसरे high court में हो गया तो सीट वैकेंट हो जाएगा। ओके, ये आपको सी कह रहा है, ठीक है ना, कि ऑफ, मतलब कि किसी जो जजेस का जो पद होगा, ठीक है ना, अगर उसको या तो राष्ट्रपति के द्वारा उच्चतम न्यायालय उसको प्रमोट करके भेज दिया जाता है, high court से जज वो अब सुप्रीम कोर्ट के जज हो गए तो यहां सीट वैकेंट हो गया, एक तो ये हो गया आपको, या फिर उसको किसी और जगह क्या करती है राष्ट्रपति महोदय उसको ट्रांसफर कर दिए तो सीट वैकेंट हो जाएगा। क्लियर, ये सी नंबर कह रहा है। कंप्लीट, कोई दिक्कत इसमें? 217 क्लॉज 1 में। नेक्स्ट आइए 2 नंबर क्लॉज 2, 217 क्लॉज 2। अब इसका क्या क्वालिफिकेशन है? Qualification for appointment, section 217 clause 2 में देखिए लिखा हुआ है। हाँ, a person to be qualified for appointment as a जज ऑफ ए high court, सबसे पहले वह भारत का नागरिक होने चाहिए, he must be an citizen of India. दूसरा है must have for at least 10 years held a judicial office in the territory of India, 10 साल तक किसी न्यायिक पद पे रहे हों, he must have at least 10 years. अगर आप 10 साल तक किसी न्यायिक पद पे रहे हैं तो ही आप क्या होंगे, high court में जज हो सकते हैं। और must have for at least 10 years been an advocate of a high court और टू और मोर सच कोर्ट्स इन सक्सेशन। हमको दो क्वालिफिकेशन चाहिए high court में जज होने के लिए, दो क्वालिफिकेशन चाहिए। क्या चाहिए? तो सबसे पहले या तो सबसे पहले वह भारत का नागरिक हो, ये तो चाहिए ही चाहिए। इसके नीचे दो क्वालिफिकेशन जो है, दोनों में से अगर कोई आप एक क्वालिफिकेशन रखते हैं तो आप high court के जज हो सकते हैं, ठीक है ना। क्या? तो सबसे पहले क्या लिखा हुआ है इसमें कि आप 10 साल तक किसी न्यायिक पद पे रहे हों, जुडिशियल ऑफिसर रहे हों, या अगर ये तो एक तो ये चाहिए, या अगर ये नहीं है तो आप 10 साल तक प्रैक्टिस किए हों किसी भी high court में, एक high court में या एक से अधिक high court में आप 10 साल से प्रैक्टिस कर रहे हो। ओके, समझे?
हाँ, इसमें तो लिखा ही नहीं कि एलएलबी की डिग्री चाहिए कि नहीं चाहिए। सुप्रिया,
बिना डिग्री का ही बन जाएगा जज।
हाँ, एक बच्चा, एक, एक बच्चा हमसे पूछ दिया था ये चीज कि सर इसमें तो कहीं लिखा ही नहीं कि उसको एलएलबी का डिग्री चाहिए, ठीक है ना। <laughs> पता नहीं, बच्चा पूछा हमसे, हम दो घंटा तक सोचे कि बात तो सही है। <laughs> ऑब्वियस ही बात है कि जब लॉ किया हुआ रहेगा तब तो वो जुडिशियल ऑफिसर बना होगा, लॉ किया होगा तब तो वो प्रैक्टिस कर रहा होगा। नहीं, कभी कोई बच्चा बड़ा इनोसेंटली सवाल पूछ देता है ना। क्या नेक्स्ट आइएगा, अब देखिएगा एक चीज में, उसके बाद इसमें जो है वो आप लोग देखिए एक्सप्लेनेशन दे रखा है for the purpose of this clause, in computing the period during which a person has held judicial office in the territory of India, there shall be included any period after he has held any judicial office during which the person has been an advocate of a high court or has held the office of a member of a tribunal or any post under the union or state requiring a special knowledge of law. ए में लिख रहा हुआ है, वो दिखा है कि आपको टाइम पीरियड कैसे काउंट कीजिएगा। ये जो लिखा हुआ है दस साल, टेन इयर्स लिखा हुआ है, ठीक है ना, इसको काउंट कैसे करना है, कब करना है, कैसे करना है, तो आप इसको पढ़ लीजिएगा, कोई खास बात है नहीं, ठीक है ना। थर्ड नंबर क्लॉज थ्री में आइए। Third number, if any question arises as to the age of a judge of High Court, the question shall be decided by the President after consultation with the Chief Justice of India and the decision of the President shall be final. अगर किसी, किसी high court के जज को एज को लेके अगर कोई क्वेश्चन अराइज हुआ है, कुछ दिन पहले एक वो हुआ भी था तमाशा इस बात को लेकर, ठीक है ना, एज को लेकर एक बहुत बड़ा कोई इशू आया था, उस वो high court के जज का दो एज था, कहीं एक जगह अलग मेंशन किया हुआ था, दूसरी जगह कुछ अलग मेंशन किया हुआ था, कुछ एरर था इस तरह का। ध्यान है आप लोगों को? नहीं ध्यान है। एज को लेकर एक इशू आया था, तो इसमें यही चीज कह रहा है कि अगर किसी जज के एज को लेकर, high court के जस्टिस के एज को लेकर अगर किसी तरह का क्वेश्चन अराइज होगा तो उसका फैसला कौन करेगा? The question shall be decided by the president. इसका फैसला प्रेसिडेंट साहब करेंगे। इसका मतलब इस चीज को, इस इशू को कौन देखेंगे? प्रेसिडेंट साहब देखेंगे। और किसके साथ सलाह किया जाएगा? Chief justice of India, Bharat के ची-, हाँ, चीफ जस्टिस के ऑफ इंडिया के साथ सलाह करके इसका फैसला प्रेसिडेंट साहब करेंगे, और प्रेसिडेंट साहब के साथ द्वा-, के द्वारा दिया गया जो फैसला होगा वो फाइनल होगा।
क्लियर? चलिए, ये आपका सेक्शन 217। अब आइए, इसका टर्म्स कितने साल का होता है? 207 के, 217 के एक में ही लिखा हुआ है। अगर पूछा जाए कि हाई कोर्ट के जज का जो टेन्योर होता है, कार्यकाल कितने साल का होता है? 62 इयर्स। 217 क्लॉज 1 में लिखा हुआ है कि जज of a high court holds office until he attains the age of 62 years. कार्यकाल 62 साल तक का होगा, ठीक है ना। इससे पहले भी वह अपने आप को क्या कर सकते हैं, वहां से हटा सकते हैं। तो कैसे हटा सकते हैं? प्रोवाइडेड that में लिखा हुआ है कि अगर वो रिजाइन कर दे, 217 का एक का जो प्रोविजो है वो चीज है, अदरवाइज वो 62 साल तक अपने पद पर बने रहेंगे। और रिमूवल ऑफ जजेस जो है वो कौन से सेक्शन में है, कौन से आर्टिकल में है? रिमूवल ऑफ ए जज ऑफ हाई कोर्ट। हाँ, आप किसी हाई कोर्ट के जज को कैसे, आप किसी हाई कोर्ट के जज को कैसे रिमूव कर सकते हैं, किस, किस, किस आर्टिकल में है ये लिखा हुआ? अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा कि हाई कोर्ट के जज को कि, किस तरीके से हटा सकते हैं, ये किस आर्टिकल में है? आपका ऑप्शन है आर्टिकल 217(1, आर्टिकल 217(2, आर्टिकल 240, सॉरी, 200, एक ऑप्शन देते हैं आपको, आर्टिकल 124, ठीक है ना, और आर्टिकल 218। क्या जवाब देंगे इसका? हाँ, इसका जवाब है आपको 217 का क्लॉज 1 में लिखा हुआ है ना, उसका प्रोविजो बी जो है, प्रोविजो बी 217 क्लॉज 1 प्रोविजो बी, उसमें लिखा हुआ है किसी हाईकोर्ट के जज को हम लोग उसी तरीके से हटा सकते हैं जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट के जज को हटा सकते हैं। और सुप्रीम कोर्ट के जज को हटाने का जो है वहां आगे लिखा हुआ है, किसमें लिखा हुआ है? दो सौ, एक सौ चौबीस के चार में, एक सौ चौबीस के क्लॉज 4 में। क्लियर? ठीक, नेक्स्ट आ जाइए। अब आइए next, acting chief justice of high court, article 223, acting chief justice 223 में आइए आप लोग। Appointment of acting chief justice. When the office of chief Justice of High Court is vacant or when any such chief justice is by reason of absence or otherwise unable to perform the duties of his office, the duties of the office shall be performed by such one of the other judges of the court as the president may appoint for the purpose.
कि अगर चीफ जस्टिस नहीं है, अपने पद पे किसी कारण से नहीं है, उनका पद खाली है, तो प्रेसिडेंट साहब क्या करेंगे, उसी कोर्ट के किसी जज को यह प्रभार दे देंगे, यह काम दे देंगे, तब तक आप क्या रहेंगे, एक्टिंग चीफ जस्टिस रहेंगे। ओके, तो नॉर्मली जो नियम है, जो सीनियर मोस्ट जज होंगे वह एक्टिंग चीफ जस्टिस का काम करेंगे, ये कस्टम चला आ रहा है। उनके बाद का जो एकदम सीनियर मोस्ट जजेज होंगे वो क्या होंगे, एक्टिंग चीफ जस्टिस होंगे। क्लियर? नेक्स्ट आइए, एडिशनल जज, आर्टिकल 224 क्लॉज 1। आप लोग लिखते चले जाइएगा पॉइंट में, कहां पे क्या क्या चीज है, आर्टिकल पूछेगा तो आप लोग उस तरीके से इसमें आर्टिकल लिखिएगा केवल। एक्टिंग जज, आर्टिकल 224 क्लॉज 1, एडिशनल जज, सॉरी एक्टिंग चीफ जस्टिस तो हो गया, एडिशनल अपॉइंटमेंट ऑफ एडिशनल और एक्टिंग जजेज। तो एडिशनल जज के बारे में आर्टिकल 224 क्लॉज 1 में है, पढ़ देते हैं क्या है। President may appoint duly qualified persons to be additional judge of the High Court for such period not exceeding 2 years as he may specify. ठीक है ना। अच्छा, एडिशनल जज क्या होता है, ये आप लोग सुने हैं एडिशनल जज, ये कब अपॉइंट करते हैं? अब हुआ क्या, अब सो-, सोचिएगा जरा ध्यान से आप लोग। कभी-कभी ऐसी स्थिति आ जाती है high court के पास कि उनके पास काम का लोड बढ़ जाता है, समझे। कभी-कभी ऐसी सर्कमस्टांसेस आ जाती है किसी साल में, या कभी-कभी कुछ ऐसी परिस्थितियां आ जाती है कि उसके पास काम का लोड बढ़ गया है, तो उस परिस्थिति में क्या किया जाता है, एडिशनल जज को अपॉइंट कर लिया जाता है। ओके, सबका अलग-अलग नियम कायदा है, समझे निशा, ठीक है ना। हम लोग वहां पे सुप्रीम कोर्ट में पढ़े थे, कोरम पूरा नहीं होगा तो क्या होगा, ठीक है ना। वहां पे एडहॉक जज वगैरह सब पढ़े थे। इस समय कंफ्यूज मत होइएगा, जहां जो आर्टिकल है वही आर्टिकल में उसी तरीके से चीजों को याद रखिएगा। समझ रहे हैं आप लोग बात को? हाँ, एंड, सबका अलग-अलग रोल है, अलग-अलग काम है, अलग-अलग पर्पज के लिए लाते हैं। हम्म, एक्टिंग कब होगा, एडिशनल कब होगा, एडहॉक कब होगा, तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा।
एडिशनल जजेज, आर्टिकल 224 क्लॉज 1, if by reason of any temporary increase in the business of high court और by reason of arrears of work therein, बहुत सारा काम पेंडिंग पड़ा है, जो 4 साल से काम चल रहा है, हर एक साल कुछ ना कुछ काम पेंडिंग है, अब काम का एकदम काफी लोड हो गया है, ठीक है ना, और हम चाहते हैं तब तक अस्थायी रूप से हम इंक्रीज करें, वृद्धि करें हम जजेज में, जो बकाया काम है उसको कंप्लीट करने के लिए जजेज को कुछ दिनों के लिए हम बढ़ाएँ, ठीक है। और राष्ट्रपति महोदय को लगता है कि अभी फिलहाल जो है जज की संख्या यहाँ काफी कम है, यहाँ पे बढ़ाने की जरूरत है। It appears to the president that the number of judges of the court should be the time being increased. The president may, in consultation with the National Judicial Appointment Commission, ये तो अब बेकार का चीज है, appointment duly qualified person to be additional judge of the court for such period not exceeding 2 years as he may specify. लेकिन उनकी नियुक्ति 2 साल से ज्यादा के लिए नहीं होगी। ओके, ये लिखा हुआ है क्योंकि अभी अनकॉन्स्टिट्यूशनल तो केस के हिसाब से किया है, पार्लियामेंट इसको लॉ बना के हटाया नहीं है अभी तक, समझे? हाँ हाँ, इसको रिपील नहीं किया गया है अभी तक, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लोग पढ़ते हैं इसको हम लोग। ओके, हाँ, जब तक इसको रिपील नहीं करेगा, ठीक है ना। लेकिन अब कस्टम में क्या हुआ कि हम लोग जो है कॉलेजियम सिस्टम फॉलो करते हैं, बताए थे और केस भी बताए थे कि कहां पे इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल कर दिया गया है। हाँ, बस ये लिखा हुआ है आपको, एलोबरेट में इसको हम लोग यूज नहीं करते हैं इसको हम लोग। नेक्स्ट आ जाइए एक्टिंग जजेज, आर्टिकल 224 क्लॉज 2। क्लॉज 1 में एडिशनल जज है, क्लॉज 2 में एक्टिंग जजेज है। आप लोग लिख लीजिएगा अलग अलग करके इस तरीके से, क्योंकि पीटी में इसी तरीके से पूछेगा आपको। एडिशनल जज पूछेगा तो आर्टिकल 224 क्लॉज 1, और अगर एक्टिंग जज पूछ रहा है तो आर्टिकल 224 क्लॉज 2। अब देखिए क्या कह रहा है, when any जज of high court other than the chief justice is by reason of absence or for any other reasons unable to perform the duties of his office or is appointed to act temporarily as chief justice, द प्रेसिडेंट, ठीक है ना, a duly qualified person to act as a judge of that court until the permanent judge has resumed his duty. ठीक है, अब ये क्या कर रहा है कि प्रेसिडेंट साहब क्या करते हैं, अपॉइंट करते हैं, क्वालिफाइड पर्सन तो होना चाहिए, duly qualified person to act as जज ऑफ ए हाई कोर्ट। कब? इन केस, अब देखिए किस किस परिस्थिति में ऐसा होगा, ये ऑप्शन में दिया हुआ रहेगा, आप लोग ढूंढिएगा कि एक्टिंग जज कब रोल अपना काम करेगा, एक्टिंग जज कब, एक्टिंग जज को कब लाएंगे, एडिशनल जज को कब लाएंगे, तो जब काम का बहुत एरियर होगा, काम बकाया होगा, या लगेगा कभी ज-, बहुत वर्कलोड है इसके पास, जज की संख्या बढ़ानी चाहिए कुछ दिन तक के लिए, तो उस समय प्रेसिडेंट क्या करेंगे, एडिशनल जज को लाएंगे। एक्टिंग जज कब आएगा, तो कहता है क्या कि, अ, high court in case any जज of the high, that high court other than the chief justice is unable, किसी काम से, ठीक है ना, कोई जज जो है अभी अपना ड्यूटी परफॉर्म नहीं कर रहा है किसी भी कारण से, ठीक है, इन केस एनी जज of that high court other than the chief justice is unable to perform his duty of his office by reason of absence, यानी कि छुट्टी पर चला गया है, ठीक है ना, और फॉर एनी अदर रीजन, या क्या हुआ है, एक जज तब तक अभी बने हुए हैं, एक्टिंग चीफ जस्टिस बने हुए हैं, तो उनका सीट भी तो खाली हो गया है, क्योंकि अभी वो तो अभी चीफ जस्टिस हैं वो, तो इस कारण से अगर सीट वैकेंट है तो तब तक के लिए किसी को एक्टिंग जज बनाया जाएगा जब तक कि वो पुराने वाले जज जो हैं फिर आके अपना ड्यूटी रिज्यूम ना कर लें। ओके, क्लियर? आर्टिकल 224 क्लॉज 2 क्लियर? Tahseen, Chitranshi, Suman, Anupama, Nisha, clear? Rahul, Arju, आप लोग को आर्टिकल याद रखना पड़ेगा, समझने के लिए तो आराम से समझ में आ जाएगा आप लोगों को, ठीक है ना, आर्टिकल याद रखना पड़ेगा। और थोड़ा सा अब टफनेस इस बात में है कि अब क्लॉज पूछता है ऑप्शन में, अब ये नहीं पूछता है कि आर्टिकल 214 में क्या है, अब आर्टिकल, अ, क्लॉज के हिसाब से चलता है। आप दे देगा एडिशनल जज दे देगा, क्लॉज में दे देगा 224, हम्म, क्लॉज 1, 224 क्लॉज 2, इस तरीके से देगा। तो आप लोग इस तरीके से याद रखना पड़ेगा आप लोगों को, इसलिए बोलते हैं कि बैलेट में उसके सामने आप लोग लिख लीजिए कि ये आपका एडिशनल जज है, ये आपका एक्टिंग जज है। उसके बाद आइए नेक्स्ट, नेक्स्ट एडहॉक जजेस, आर्टिकल 224 ए, आर्टिकल 224 ए एडहॉक जजेस।
ठीक है ना। एडहॉक जज सुप्रीम कोर्ट में भी पढ़े थे, सुप्रीम, हाँ हाँ, देखिए तो वही तो बोल रहे हैं कि आप लोग फर्क समझिएगा कि सुप्रीम कोर्ट में एडहॉक जज कब लाते थे और यहां पे एडहॉक जज कब ला रहे हैं। यहां पे एक्टिंग जज भी होता है, यहां पे होता है ना, यहां पे एक्टिंग जजेस। अब देखिए एडहॉक जज सुनिएगा, एडहॉक जज, अब कोई जज रिटायर हो गए मान लीजिए, ठीक है, ये तो जनरल ऑफिस समय भी अब आपको सरकार का सभी जगह पे ये काम हो रहा है अब तो, ठीक है ना, कि आदमी रिटायर हो गया है फिर भी उसको एक्सटेंशन दिए हुए है, देखते हैं ना ऑफिस वगैरह समय भी तो है, होता है ये चीजें। सुनिएगा 224 के, हाँ 224 ए को, द चीफ, सॉरी 224 ए में आइए, अपॉइंटमेंट ऑफ रिटायर्ड जजेज एट सिटिंग ऑफ हाई कोर्ट्स, यही है एडहॉक जजेज है। Notwithstanding anything in this chapter, ठीक है ना, सुनिएगा क्या कह रहा है इसमें, chief justice of a high court for any state to request with the previous consent of the president a retired जज ऑफ ए हाई कोर्ट, जज रिटायर हो गए हैं, to sit and act as a जज of that court until the permanent जज हैज रिज्यूम हिज ड्यूटी। एक जज हैं वो रिटायर हो गए हैं, ठीक है ना, लेकिन तब तक क्या कहा गया है उनको, कहा गया है कि अभी हमारे पास जज काफी कम है, आप एक काम कीजिए, ठीक है ना, जब तक कि वो जज आ नहीं जाते हैं तब तक आप इस पर काम कीजिए, अभी, अभी आप जाइए नहीं छोड़ के। Okay, request any person who has held the office of a जज ऑफ that court, उस कोर्ट में वो काम कर रहे थे, और एनी अदर हाई कोर्ट या किसी और हाई कोर्ट में से रिटायर हुए हैं, to sit and act as a जज of the high court for that state, and every such person so requested shall while so sitting and acting be entitled to such allowance as the president may by order determine and have all the jurisdiction, power and privilege of, but shall not otherwise be deemed to be a judge of that high court. ठीक है ना, उसको उस जज का न्यायाधीश नहीं समझा जाता है, ये याद रखिएगा, क्योंकि वो रिटायर हो चुके हैं अब, इसलिए उसको एडहॉक जज बोलते हैं। और उसको जज की तरह सैलरी भी नहीं दी जाती है, जब वो रिटायर हो गए हैं तो फिर जज वाला सैलरी नहीं मिलेगा उनको। ये प्रेसिडेंट साहब तय करेंगे कि अगर हम एडहॉक जज को रखे हैं तो उसकी कितनी सैलरी होनी चाहिए, कितना दें, उसको क्या प्रिविलेज मिलना चाहिए, ठीक है ना, कितना जुरिडिक्शन देना है उसको, ये प्रेसिडेंट साहब तय करते हैं। ओके, लेकिन वह उस ज-, उस हाई कोर्ट के न्यायाधीश नहीं समझे जाएंगे।
और वो तब तक रहेंगे जब तक कि फिर वो सीट जो है भर ना दिया, भर ना दिया जाए। क्लियर? एकदम सिंपल सिंपल चीजें हैं। Next is provided that nothing in this article shall be deemed to require any such person as aforesaid to sit and act as judge of the High Court unless he consents. हाँ, जो आप जबरदस्ती किसी को कर नहीं सकते हैं ना आप। मान लीजिए कोई जज रिटायर हो गए हैं, रिटायर हो गए हैं, अब उनको रिक्वेस्ट किया कि आप तब तक रहिए जब तक कि सीट वैकेंट, मतलब जब तक सीट फिर से भर ना लिया जाए, तो उनके मर्जी पर है, अगर वो करना चाहेंगे तो करेंगे, नहीं करना चाहेंगे तो नहीं करेंगे, तब तो कोई बॉन्डिंग, बॉन्डिंग नहीं है, क्योंकि रिटायर हो चुके हैं अब वो, ठीक है ना, तो उनका कंसेंट जरूरी है। तो ऑब्वियस सी बात है, तो सिंपल सा नियम है, इसमें कुछ है नहीं। नेक्स्ट आ जाइए आर्टिकल 222, एक HIGH COURT से दूसरे HIGH COURT में जजेस को जो ट्रांसफर किया जाता है उसकी प्रक्रिया है 222 में। Transfer of ए जज from one high court to another, article 222। Chief justice of India के कंसल्ट से, ठीक है ना, प्रेसिडेंट साहब किसी भी जजेस को एक HIGH COURT से दूसरे HIGH COURT में ट्रांसफर कर सकते हैं। क्लियर? 222, the president may transfer a जज from one high court to another high court. When a judge has been or is so transferred, he shall during the period he serves after the commencement of the Constitution Act 96, जो भी है एक्ट है, as a judge of the other high court be entitled to receive in addition to his salary such compensatory allowance as may be determined by Parliament by law, and until so determined such compensatory allowance as President may by order fix. हाँ, ये तो, ये तो एडमिनिस्ट्रेटिव चीजें हैं, कोई खास बात इसमें है नहीं, ठीक है ना। सिंपल सा चीज है कि एक जज को, को ट्रांसफर दूसरे HIGH COURT में, एक HIGH COURT के जज को दूसरे HIGH COURT के में क्या किया जा सकता है, ट्रांसफर किया जा सकता है। बस ध्यान ये रखना है कि इसका आर्टिकल 222 है और प्रेसिडेंट साहब करेंगे with the consult of chief justice of India. ठीक है, 222 हो गया। नेक्स्ट आइए, सकलचंद सर सेठ का कल केस बताए ही थे आप लोगों को, जो पढ़ने के लिए बोले थे। हम्म, इसमें पता है इसमें जस्टिस कौन थे? यूनियन ऑफ इंडिया वर्सेस वो क्या था, संकलचंद सेठ का केस बताए थे कल ना, आप लोग कोई पढ़े नहीं होंगे वैसे, पता है हमको, टाइम नहीं मिला होगा आप लोगों को,
तो पहले ही
ठीक है।
नहीं पढ़े होंगे कोई ना? <laughs> हाँ, कल, कल बोले थे union, union of, union of India versus Sankalchand Seth, Sankalchand Seth का केस बोले। हाँ नहीं, आपको बोले थे, गूगल भी कर सकते हैं आप, टेक्स्ट बुक में भी है, बहुत लीडिंग केस है। आप लोग पढ़े होते तो बोले ना केस। इसमें, इसमें जस्टिस थे भगवती, पीएन भगवती। इसमें जो, जो इस केस का जो, जो, जो जस्टिस थे वो पीएन भगवती थे। जजेस could be transferred only on the consent because consent was necessary to maintain the independence of judiciary, and secondly such transfer meant actually appointment to a new high court where, ठीक है ना, he was to take a fresh oath. These grounds were rejected by the majority. इस केस को बोले थे कल पढ़ने के लिए बोले थे। ओके, ये कंटिन्यूटी की बात कर रहा था, इसको रिजेक्ट कर दिया गया, पीएन भगवती थे इसमें, मेजोरिटी से इसको रिजेक्ट कर दिया गया। तो पढ़िएगा केस को पहले, आप लोग केस पढ़ते नहीं हैं, ठीक है ना। एसपी गुप्ता भी बोले थे पढ़ने के लिए, बहुत लीडिंग केस है ये सब चीज जजेस को ट्रांसफर को लेके। कल तीन चार केस बताए थे जजेस को ट्रांसफर को लेके। आप लोग के पास समय का अभाव रहता है, लेकिन फिर भी हम बोल देते हैं क्या नहीं। ये आपका high court in the state हो गया। बाकी कल हम लोग इसका जो डिक्शन करेंगे, पावर करेंगे, ठीक है। बाकी यहां तक आप लोग देख कर रखिएगा।